नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रवि और स्वागत है आपका मेरे YouTube channel jyotish rashifal में। आज हम बात करने जा रहे हैं कन्या राशि वालों के मार्च माह के राशिफल के बारे में कि कैसा रहने वाला है मार्च का महीना कन्या राशि के जातकों के लिए और क्या अच्छा और क्या बुरा होने वाला है मार्च के महीने में कन्या राशि के जातकों के साथ। इसी के बारे में हम विस्तृत चर्चा करेंगे इस वीडियो में और जानेंगे कि कैसा रहेगा आपका स्वास्थ्य, आपकी शिक्षा, प्रेम प्यार, मैरिड लाइफ, भाग्य, करियर अथवा व्यापार की स्थिति। तो बने रहिएगा वीडियो के अंत तक, क्योंकि वीडियो के अंत में मैं आपको कुछ उपाय भी बताऊंगा जिन्हें करके आप अपने इस महीने को अपने लिए और भी उत्तम बना सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं आपके स्वास्थ्य की कि कैसा रहेगा आपका स्वास्थ्य मार्च के महीने में। तो सात मार्च से पहले आपको थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है अपने स्वास्थ्य को लेकर, क्योंकि यहाँ पे आपको थोड़े इन्फेक्शन वगैरह हो सकते हैं या स्किन इश्यूज हो सकते हैं, इम्यूनिटी सिस्टम में जो है आपकी कमी दिख सकती है, जिसकी वजह से आपको सर्दी ज़ुकाम खांसी की जो है समस्या हो सकती है। परंतु सात मार्च के बाद आपका स्वास्थ्य जो है काफ़ी अच्छा रहने वाला है और ऐसी कोई भी समस्या आपको उत्पन्न होती नहीं दिख रही। तो सात मार्च से पहले आपको थोड़ा ध्यान देने की ज़रूरत है। साथ ही साथ यहाँ पे आपको थोड़ा सा अपनी हेल्थ को लेकर अलर्ट रहना चाहिए और आपको कोशिश करनी चाहिए कि कुछ योगा या कुछ जिम वगैरह आप ज्वाइन करें, जिसकी वजह से आपका स्वास्थ्य जो है, जो इम्यूनिटी सिस्टम है, वो आपका स्ट्रांग बना रहे। अब यहाँ पे अगर बात की जाए आपकी शिक्षा की, तो शिक्षा को लेकर आप बहुत सीरियस रहेंगे मार्च के महीने में और बहुत बहुत ही ज़्यादा फोकस रहेंगे। थोड़ी बाधाएं आएंगी आपके शिक्षा को लेकर आपके जीवन में, परंतु आप उनसे जो है पार पाके सफलता की ओर अग्रसर रहेंगे। तो शिक्षा के लिहाज से ये महीना आपके लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है। अगर आप कोई कंपटीशन एग्ज़ाम में बैठ रहे हैं या किसी कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें आपको सफलता मिलने के अच्छे योग हैं। बस अपने माइंड को आप डाइवर्ट मत होने दीजिएगा, शिक्षा के ऊपर अपनी फोकस रखिएगा। जो भी कर रहे हैं अच्छा कर रहे हैं, उसमें आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अब यहाँ पे अगर बात की जाए आपके प्रेम प्यार की कि कैसा रहने वाला आपका प्रेम प्यार मार्च के महीने में, तो प्रेम प्यार काफ़ी अच्छा है मार्च के महीने में और कोई खास समस्या यहाँ पे होती नहीं दिख रही है, पर दोनों में थोड़ी सी ज़िद रहेगी। अगर आप इस ज़िद पे आप कंट्रोल कर लेते हैं तो आपका प्रेम प्यार अच्छा है, परंतु ज़िद की वजह से जो है आप दोनों में थोड़ा सा वाद विवाद होता दिख रहा है, जो कि आगे चल के झगड़े का रूप ले सकता है। तो आपको थोड़ा सा अपने एग्रेशन के ऊपर, गुस्से के ऊपर, ज़िद के ऊपर कंट्रोल रखना होगा, जिसकी वजह से आपका प्रेम प्यार में थोड़ी अड़चनें आ सकती हैं। अगर आप कंट्रोल कर ले जाते हैं तो आपके लिए महीना प्रेम प्यार के लिहाज से काफ़ी अच्छा रहने वाला है। अब अगर बात की जाए आपकी मैरिड लाइफ की कि कैसे रहेगी कन्या राशि वालों की मैरिड लाइफ मार्च के महीने में, तो मैरिड लाइफ इस महीने बहुत अच्छी नहीं दिख रही है। इसमें काफ़ी दिक्कतें आती दिख रही हैं। आप दोनों के बीच में वाद विवाद या झगड़ा हो सकता है, कम्युनिकेशन इश्यूज हो सकते हैं, डिससेटिस्फैक्शन हो सकता है। तो यहाँ पे आपकी मैरिड लाइफ में काफ़ी समस्याएं होती दिख रही हैं। यहाँ पे आपको थोड़ा सा जो है संयम के साथ इस समय को निकालने की ज़रूरत है और मार्च के महीने के बाद जो है चीज़ें नॉर्मल होती दिख रही हैं।
उससे पहले अगर मार्च के महीने की बात करें तो उसमें बहुत ही ज़्यादा दिक्कतें हैं। आपको अपने क्रोध के ऊपर नियंत्रण रखने की थोड़ी ज़रूरत है। साथ ही साथ लाइफ पार्टनर को यहाँ पे आपके जो है स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं भी आ सकती हैं मार्च के महीने में। तो मार्च का महीना मैरिड लाइफ के लिहाज से काफ़ी अच्छा नहीं रहने वाला है। इसके लिए मैं आपको जो है कुछ उपाय भी बताऊंगा वीडियो के अंत में। अगर आप उस उपाय को करेंगे तो उससे जो है इसके नेगेटिव इम्पैक्ट आपके काफ़ी हद तक ख़त्म हो जाएंगे और ये समस्याएं जो हैं इनसे आपको छुटकारा मिल सकता है। अब यहाँ पे अगर आपके भाग्य की बात की जाए तो 10 मार्च से पहले भाग्य बहुत अच्छा है। अगर कोई भी आप ऐसा काम करने की प्लानिंग कर रहे हैं जो कि भाग्य से रिलेटेड हैं तो आप कर सकते हैं। कहीं इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या भूमि परचेज करना चाहते हैं, शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो 10 मार्च से पहले आप कीजिए। उसमें आपको अच्छी सफलता के योग बनते दिख रहे हैं, आपको रिटर्न अच्छे मिलेंगे। कोई अगर आप मांगलिक कार्य घर में करना चाहते हैं तो 10 मार्च से पहले कीजिए, सब अच्छा रहेगा। उसके बाद जो है भाग्य में थोड़ी सी रुकावटें आती दिख रही हैं। आपके काम बनेंगे बट वो रुक रुक कर बनेंगे और जो प्रॉफिट आपको ज़्यादा होना है वो थोड़ा कम होगा। तो 10 मार्च के बाद ये सारी चीज़ें हो सकती हैं, परंतु 10 मार्च से पहले आपका भाग्य बहुत अच्छा है, आपको सफलता मिलने के अच्छे योग हैं। बाकी अगर यहाँ पे आप बात की जाए आपके करियर की कि करियर कैसा रहेगा मार्च के महीने में, तो करियर में यहाँ पे कोई भी समस्या नहीं दिख रही है। करियर बहुत अच्छा है, आत्मविश्वास से आप भरपूर रहेंगे, अपने काम को पूरी तल्लीनता के साथ जो है करेंगे और अपने कार्य को बहुत अच्छी तरह से करेंगे और आपके काम में कोई भी कमी नहीं निकाल पाएगा। आप बहुत ही कॉन्फिडेंट रहेंगे अपने काम में कि हाँ, जो मैंने किया है वो बिल्कुल सही है और मैंने कोई भी गलती नहीं की है। और साथ ही साथ आपके जो सुपीरियर्स हैं वो भी आपके काम से बहुत प्रसन्न रहने वाले हैं, क्योंकि आपके काम में कोई भी कमी नहीं मिलेगी और जो भी काम आप हाथ में लेंगे उसको सक्सेसफुली पूरा करेंगे। तो करियर के लिहाज से मार्च का महीना आपके लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है। अब अगर बात की जाए आपके व्यापार भाव की, तो व्यापार में आपको व्यापार को लेकर थोड़ी बहुत टेंशन दिमाग में रहेगी और व्यापार में स्थिति जो है आपकी नॉर्मल दिख रही है, बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, बट दिमाग में आपके टेंशन रहेगी कि आप व्यापार को बढ़ाना है और उसमें अच्छा करना है, कुछ नया करना है, जिसकी वजह से आप थोड़े-थोड़े समय में आपको इस चीज़ की टेंशन आती रहेगी दिमाग में। जिस और व्यापार को लेके आपको काफ़ी यात्राएं भी करनी पड़ सकती हैं, तो इसका भी ख्याल रखिएगा और इसकी वजह से आपको जो है थकान भी रहेगी शरीर में। तो व्यापार के लिहाज से बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, नॉर्मल स्थिति नॉर्मल यहाँ पे है मार्च के महीने की। अब जैसा मैंने बताया था वीडियो की शुरुआत में कि मैं आपको वीडियो के अंत में कुछ उपाय भी बताऊंगा, तो आपको करना सिर्फ इतना है कि आपको गुरु और शुक्र का बीज मंत्र रोज़ाना 108 बार जाप करना है। अगर आप सिर्फ इतना करते हैं मार्च के महीने में, तो जो नेगेटिव इम्पैक्ट यहाँ पे दिख रहे हैं आपकी मैरिड लाइफ में या व्यापार में, इनसे भी आपको जो है छुटकारा मिल सकता है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।